Namaskar dosto, अगेन स्वागत है आपके अपने YouTube channel car DEKH LO में। मैं वापस वीडियो लेकर आया हूँ और आज जिस गाड़ी का वीडियो बनेगा वो आप फ्रंट में देख पा रहे होंगे। ये एक्चुअल XT बीच का मॉडल डार्क एडिशन हुआ जो फ्रंट में आप देख पा रहे होंगे। तो आज इस गाड़ी का मैं सारा डिटेल बताऊंगा और जो भी अल्ट्रोज़ लेने का प्लानिंग कर रहे होंगे थोड़ा सा रुक जाए, इस वीडियो को पूरी तरह से वॉच करें, देख ले, फिर जाके आप अल्ट्रोज़ के कलर को कंफर्म करें, क्योंकि ये एक वैल्यू फॉर मनी आपको मिल सकता है आपके बजट में। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और न्यू होंगे तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। तो दोस्तों करते हैं यहीं से वीडियो को कंटिन्यू। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल में, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी ज़बरदस्त लगता है देखने में। तो हमेशा की तरह स्टार्ट करेंगे इसके की से। तो यहाँ पे आप की देख पा रहे होंगे, ये स्मार्ट की मिलता है जिसमें आपका lock, unlock, follow me, home lamp और यहाँ पे बूट को ओपन करने का आपको सारा एक्सिस बटन मिल जाता है। पीछे अगर आप जाते हैं तो वही टाटा का लोगो, ये सारे चीज़ मिल जाता है। और अभी ड्यू टू सेमीकंडक्टर आपको एक ही मिलता था, लेकिन बहुत अच्छा है कि अब आपको डार्क में अभी दो मिल जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये रहा की का। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के फ्रंट में और बात करेंगे इसके फ्रंट फीचर्स की। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के लाइट सेटअप में। तो यहाँ पे आपको डुअल चैम्बर आपको लाइट मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। देन आपको लो बीम के लिए रेगुलर बल्ब मिलता है, हाई बीम के लिए भी आपको रेगुलर बल्ब मिलता है और यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर का आपका ऑप्शन मिल जाता है। देन अगर नीचे आते हैं तो यहाँ आपको फॉग लैम्प और विथ यहाँ पे D R L L E D के साथ मिलता है, जो कि गाड़ी को इन्हेंस काफ़ी लुक देता है। देन अगर इधर से स्टार्ट करें तो यहाँ लेफ्ट फेंडर से स्टार्ट होकर पूरा राइट फेंडर तक आपको एक क्रोम फिनिश जाता है, जो कि गाड़ी को आगे से काफ़ी मस्कुलर लुक देता है। देन बीच की बात की जाए, एक मस्कुलर डिज़ाइन वाला आपको ग्रिल मिलता है और वही आपको बीच में टाटा का यहाँ पे लोगो देखने का मिलता है। देन अगर नीचे आते हैं तो वही आपका मैट ब्लैक कलर का ग्रिल मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है और ये एयर सर्कुलेशन को बनाए रखने के लिए बड़ा सा स्पेस दिया गया है ताकि आपकी गाड़ी अच्छे से परफॉर्मेंस करे। देन अगर ऊपर की बात की जाए इसकी बोनेट की, तो काफ़ी मस्कुलर डिज़ाइन दिया गया है और ये कर्व डिज़ाइन हैचबैक सेगमेंट का काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन हो चुका है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। तो देन अगर लाइट की बात की जाए तो यहाँ पे ऑटो हेडलैम्प तो नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको ऑटो रेन सेंसर वाइपर आपको मिल जाता है। तो ये रहा ओवरऑल गाड़ी का फ्रंट प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल में। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल में। तो सबसे पहले बात करेंगे इसकी टायर से। तो यहाँ पे जो आपको टायर मिलेगा बहुत ज़बरदस्त है यार। ये जो व्हील है ना, ये आपको पूरी तरह से लगेगा अलॉय व्हील्स की जैसा, लेकिन ये हाइपर स्टाइल अलॉय व्हील्स आपको दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा इसका टोन है ये, और डायमंड कट में आपको आता है जो कि एक एक्स्ट्रा लुक दे जाता है। देन अगर टायर की बात की जाए तो यहाँ पे गुडियर का टायर मिलता है और जो टायर प्रोफाइल है one ninety five by fifty five R sixteen inch का आपको टायर मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छा है और बीच में वही आपका टाटा का ब्रांडिंग। देन अगर ऊपर में आते हैं तो यहाँ पे अल्ट्रोज़ डार्क का आपको बेजिंग मिलता है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देता है।
Then टर्न इंडिकेटर में जाते हैं तो ये ऑटो फोल्डेबल के साथ आता है। जैसे मैंने इसको किया अनलॉक तो ये ऑटोमेटिक खुल जाएगा। एक चीज़ आपको खल सकता है कि बीच के आरबीएम में यहाँ पे लाइट नहीं मिलता है, आपको लाइट टर्न इंडिकेटर यहाँ बॉडी में मिलता है। लेकिन इसको भी परफेक्ट करने के लिए यहाँ पे डार्क क्रोम का यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। देन अगर डोर हैंडल में आते हैं तो आपको ड्राइवर साइड में रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है लॉक अनलॉक करने के लिए, तो ये चीज़ काफ़ी बेनिफिट हो जाता है। और टाटा की अल्ट्रोज़ अगर आप लेते हैं तो एक चीज़ इसमें खासियत है कि इसका चारों दरवाज़ा आपका 90 डिग्री खुलेगा। तो इससे क्या हो जाता है कि अगर घर के बड़े बुज़ुर्ग अगर बैठते हैं या उतरते हैं तो काफ़ी सहूलियत होता है उनको चढ़ने और उतरने में, तो ये चीज़ काफ़ी उनके लिए बेनिफिट हो जाता है। देन अगर पीछे की बात की जाए ओपनिंग की, तो यहाँ पे सी पिलर में माउंटेड है, तो ये थोड़ा सा आपको एक यूनिक लग सकता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है बहुत सारे लोगों की। देन बात की जाए इसकी फ्यूल टैंक की, तो यहाँ पे आपको 37 लीटर का फ्यूल टैंक आपको मिलेगा। और बात की जाए इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की, तो यहाँ पे आपको 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। देन अगर चलते हैं गाड़ी की ऊपर में, तो यहाँ पे भी आपको डार्क का ही यूज़ किया गया है। साइड बीट में आपको पूरी तरह से डार्क का यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। और यहाँ पे बी पिलर में आपको मैट ब्लैक कलर का मिलता है। तो मैं कंपनी से रिक्वेस्ट करता कि इसमें भी अगर डार्क रहता तो ये चीज़ काफ़ी मैचिंग हो जाता। देन एक्स टी है तो थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग तो होगा, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन ये चीज़ भी आप अपडेट कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल रहा गाड़ी का साइड प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के बैक प्रोफाइल में। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के बैक प्रोफाइल में, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा इसमें आपको डिज़ाइन मिल जाता है। देन सबसे पहले ऊपर की बात की जाए तो यहाँ हाई स्टॉप लैम्प के लिए आपको रेगुलर लाइट मिल जाता है और यहाँ इंडिकेटर स्पॉइलर मिल जाता है और यहाँ स्पोर्टी पेट्स मिल जाता है, जो कि गाड़ी को काफ़ी इन्हेंस लुक देता है और साथ साथ में आपके गाड़ी को काफ़ी इम्प्रूवमेंट देता है आपकी स्पीड को लेकर। तो ये चीज़ है। नीचे अगर जाते हैं तो कोई आपको वाइपर डिफोगर आपको नहीं मिलता है, लेकिन आपको बैकलाइट है काफ़ी प्रीमियम के साथ यहाँ पे मिल जाता है। मैं आपको एक बार जला के दिखा दूंगा, ये आप देख पा रहे होंगे। ये तो आपको एक्चुअल एलईडी वाला आपको नहीं मिलेगा, लेकिन ये आपको एलईडी का फील ज़रूर दे जाएगा, क्योंकि इसमें आपका लाइट सेटअप ही ऐसा किया गया है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। देन बैकलाइट के लिए अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे एक डमी दिया गया है और एक बैकलाइट आपको सिर्फ इधर ही मिलेगा, जो कि एक्चुअल ओरिजिनल है, जो आप वाइट कलर का देख पा रहे होंगे। तो ये चीज़ है। देन अगर नीचे आते हैं तो वही आपका टाटा का लोगो, अल्ट्रोज़ का बीजिंग और यहाँ पे एक्सटी में भी आपको कैमरा अवेलेबल मिल जाता है। नीचे अगर जाते हैं तो यहाँ पे डुअल पार्किंग अल्ट्रासोनिक सेंसर मिल जाता है और नीचे यहाँ पे एक बड़ा सा बम्पर प्रोटेक्शन मिल जाता है और पीछे आपको दो रिफ्लेक्टर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है पीछे के गाड़ियों के लिए।
तो ये ओवरऑल सारा फीचर्स मिल जाता है गाड़ी के बैक प्रोफाइल में। तो एक बार चलते हैं, करते हैं गाड़ी के बूट को ओपन। तो दोस्तों यहाँ पे बूट को ओपन करने के लिए यहाँ रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं करता हूँ बूट को ओपन। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात कि XT में भी आपको पार्सल ट्रे मिल जाता है। सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे जो बूट स्पेस मिलता है 345 लीटर का मिलता है, जो कि काफ़ी बड़ा है और काफ़ी इनफ है। देन अगर ऊपर की बात की जाए तो सबसे पहले मैं बता दूंगा यहाँ पे एक ग्रिप मिल जाता है, इसे आप बंद कर सकते हैं पकड़ के ऐसे, तो ये काफ़ी अच्छा हो जाता है। आपको ऊपर में पकड़ने की ज़रूरत नहीं, आप यहीं से आप बंद कर सकते हैं। और ये पूरी तरह से हार्ड मटेरियल का यूज किया गया है ताकि ये प्रीमियम लगे। बहुत सारे में कॉस्ट कटिंग के लिए यहाँ कुछ दिया ही नहीं जाता है, तो वो चीज़ इसमें आपको नहीं किया गया है, वो सारा चीज़ मिलेगा। और वही आपका वोकल टू लोकल का साइन आपको यहाँ पे मिल जाता है। देन अगर नीचे आते हैं तो स्टेपनी की बात की जाए तो यहाँ पे स्टेपनी मिल जाता है ब्राइड स्टोन की। और जो टायर साइज होगा मैं आपको दिखा दूंगा, ये 165 बाय एटी आर फोर्टीन इंच का आपको यहाँ मिलेगा। इसमें आपका टूल किट वगैरह सारा उसी में रहेगा। अभी टाटा बहुत अच्छा कर रहा है कि हर एक मॉडल में आप बेस मॉडल भी लेते हैं तो आपको एक पंचर किट मिल जाता है। अब आपको दुकान जाने की ज़रूरत नहीं है, आपके गाड़ी से हवा निकलता है तो आप खुद भर सकते हैं। इनफैक्ट आप पंचर खुद से रिपेयर कर सकते हैं, वो मैं आगे वीडियो में बता दूंगा कि इसको कैसे यूज़ किया जाए, तो वो चीज़ रहा। देन इधर आते हैं तो यहाँ पे एक लाइट मिल जाता है और वही तीन तीन के जी का लगेज होल्डर यहाँ पे आपको मिल जाता है। देन अगर सीट की बात की जाए तो ये सिक्सटी फोर्टी नहीं है, पूरा आपको फोल्ड करना पड़ेगा। एक यहाँ पे क्लिप मिल जाता है, दूसरा क्लिप यहाँ मिलता है। इनकेस अगर आपको बूट बढ़ाना है तो आप सीट को पूरा फोल्ड कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल रहा पूरा बूट का। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के रियर Interior में। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के रियर Interior में, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी प्रीमियम लगता है देखने में। और यहाँ पे हर एक चीज़ आपका ब्लैक का ही यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा है। देन सबसे पहले इसकी बात करेंगे सीट की, तो यहाँ जो आपको सीट मिलता है टॉप मॉडल के जैसा ही आपको पूरी तरह से लेदरेट सीट मिलता है। तो ये जो आपको सीट मिलेगा एक्स्ट्रा प्रीमियम क्वालिटी का मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा हो जाता है। देन अभी सीट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको सीट हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल मिल जाता है, अपने हाइट के अनुसार ऊपर नीचे कर सकते हैं। बीच में अगर जाते हैं तो यहाँ पे बहुत अच्छा है कि XT मॉडल में भी आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है और ये काफ़ी बड़ा है, अगर आप आराम से दो लोग भी बैठे हैं तो यहाँ पे अपना हाथ रख सकते हैं। और एक चीज़ और कि XT में भी आइसोफिक्स आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक यहाँ मिल जाता है। अगर आप अपने छोटे से नन्हे बच्चे को आप यहाँ पे बैठाना चाहते हैं, वो कैरी बैग लेके लॉक करवा के, तो यहाँ चीज़ वो आप कर सकते हैं। देन बात की जाएगी इसकी फ्लोर की, तो यहाँ बहुत अच्छा आपको फ्लोर मिलता है, पूरी तरह से फ्लैट मिलता है। तो इससे क्या फ़ायदा है कि बहुत सारे गाड़ियों में यहाँ पे बीच में एक बम्प रहता है, जिसके कारण तीसरा लोग को बैठने में काफ़ी दिक्कत होता है, एक पैर उधर एक पैर इधर करके बैठना पड़ता है, तो वो चीज़ यहाँ पे नहीं होगा और ये काफ़ी अच्छा हो जाता है। देन यहाँ पे बात की जाए स्पेस की, तो बहुत बड़ा स्पेस मिलता है। मेरे जैसा अगर 5.4 और 5.5 हाइप के भी अगर लोग होंगे तो आप यहाँ पे आराम से बैठ सकते हैं। देन बात की जाएगी इसकी थाई सपोर्ट की, तो मैं एक बार देख लेता हूँ, एक दो, और यहाँ पे काफ़ी अच्छा थाई सपोर्ट मिल जाता है। बड़े लोग भी यहाँ पे आराम से कैरी करके बैठ सकते हैं, तो ये चीज़ हो गया। देन चलते हैं गाड़ी के डूर में। तो यहाँ जो आपको डूर में भी यूज़ किया गया है, पूरी तरह से ब्लैक का ही यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक क्रोम फिनिश नहीं यूज़ करके पियानो ब्लैक कलर का यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। देन इधर आते हैं, वही आपका वन लीटर का आपका बोतल होल्डर मिल जाता है और यहाँ पे स्पीकर और ऊपर में आपको एक ट्विटर मिल जाता है। तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये ओवरऑल रहा गाड़ी का रियर प्रोफाइल। एक बार चलते हैं गाड़ी के फ्रंट Interior में और बात करेंगे कि वहाँ क्या-क्या आपको मिल जाता है। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के फ्रंट Interior में, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी प्रीमियम लगता है देखने में और एक अलग लुक दे जाता है इस प्राइस सेगमेंट में। और इसका डैशबोर्ड वगैरह काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है देखने में। तो ये चीज़ सारा आपको मिल जाता है XT DARK Edition में। देन बात करेंगे इसके डोर से, तो यहाँ पे भी पूरी तरह से ब्लैक का ही यूज़ किया गया है। और यहाँ पे आते हैं तो चारों पावर विंडोज़ मिल जाता है और यहाँ पे driver side one touch down power windows मिल जाता है। इधर चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिल जाता है और बाहर के मिरर को एडजस्ट करना या फोल्ड करना है तो सारा चीज़ आप यहीं से कर सकते हैं। और यहाँ भी आपको क्रोम फिनिश का यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी अच्छा हो जाता है। देन अगर नीचे जाते हैं तो यहाँ पे बोतल होल्डर, अम्ब्रेला होल्डर सारा चीज़ यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है। देन XT की सबसे खास बात कि यहाँ पे आपको सीट में सीट एडजस्टेबल मिल जाता है, जो कि काफ़ी बेनिफिट होता है। अगर छोटे लोग हैं तो आप ऊपर कर सकते हैं और बड़े लोग हैं तो वो चीज़ नीचे कर सकते हैं। देन इधर आते हैं तो पुश बटन स्टार्ट, इधर फॉग लैम्प का लाइट का ऑप्शन और यहाँ आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। अगर नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको पर्स रखने का अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। तो दोस्तों बैठते हैं गाड़ी के अंदर में और बात करेंगे इसके Interior की। तो अब आ चुके हैं गाड़ी के अंदर में, तो सबसे पहले आते हैं इसके स्टीयरिंग में। तो वही आपका टाटा का डी शेप में स्टीयरिंग मिलता है और यहाँ पे जो स्टीयरिंग है ये आपका पूरी तरह से लेदर फिनिश किया गया है, तो आपको एक्स्ट्रा आपको कोई कवर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। देन यहाँ पे वही आपका पियानो ब्लैक कलर यूज़ किया गया है। देन इधर आते हैं तो माउंटेड कंट्रोल का सारा आपको मिल जाता है, कॉल रिसीव करना, कट करना, म्यूट करना, सॉन्ग को नेक्स्ट पॉज करना, सारा फैसिलिटी यहाँ पे मिल जाता है। देन यहाँ पे एक एक्स्ट्रा है क्रूज कंट्रोल, जो XT में बहुत अच्छा है कि मिल जाता है। अगर आप गाड़ी को हाईवे में बिना एक्सीलेटर प्रेस किए हुए अगर ऑटोमेटिक आप सिर्फ बटन से आप स्पीड को ज़्यादा कम करना चाहते हैं, कोई स्पीड को सेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। देन अगर आते हैं हॉर्न में तो यहाँ पे साइड में आपका प्लेस किया गया है और यहाँ पे बीच में वही आपका टाटा का एक एयरबैग, एक एयरबैग आपका वहाँ पे यूज़ किया गया है, तो ये चीज़ रहा। देन स्टीयरिंग आपका टिल्ड है, अपने हाइट के अनुसार ऊपर नीचे कर सकते हैं, इसमें आपका टेलीस्कोपिक आपको नहीं मिलता है। देन इसके आते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, तो यहाँ पे आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तो नहीं मिलता है।
लेकिन यहाँ पे काफ़ी अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। इधर आरपीएम मीटर, इधर आपका स्पीडोमीटर और बीच में आपको सारा चीज़ शो कर देगा कि गाड़ी में रिफ्यूल कीजिए, लाइट जला है, फ्यूल नहीं है, डिस्टेंस टू एम्प्टी, कितना आ, पर लीटर में आपका माइलेज देगा, क्या कूलिंग है। और इधर मोड आप चेंज करके और भी बहुत सारा इसमें आप सेटिंग कर सकते हैं। आपका अगर डोर कोई भी अगर डोर ओपन हो तो वो भी आपका यहाँ शो करने वाला है, तो वो सारा फैसिलिटी आपको यहाँ पे मिल जाता है। देन चलते हैं इसके म्यूजिक सिस्टम में, तो यहाँ पे ब्रांडेड हार्मन का ब्रांडेड म्यूजिक सिस्टम मिलता है, जिसमें Android Auto, Apple CarPlay, voice command, आपको XT में वॉइस कमांड प्लस वाट थ्री वर्ड का भी आपको यहाँ पे सपोर्ट मिल जाता है। इधर एम्बिएंट लाइट भी है, तो ये काफ़ी अच्छा हो जाता है कि अगर कभी भी यहाँ से जो लाइट जलता है ब्लूइश, वो काफ़ी अच्छा लगता है। मैं दिखा देना चाहता हूँ, जैसे नीचे अभी जो ब्लू लाइट जल रहा है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। यहाँ पे भी आपका ब्लू लाइट जल रहा है और उधर भी आपका ब्लू लाइट जल रहा है, तो ये रात के टाइम पे बहुत अच्छा लगता है देखने में। देन म्यूजिक सिस्टम की बात की जाए तो बहुत अच्छा सेवन इंच का आपका आ जाता है। हरमन का ब्रांड म्यूजिक सिस्टम है, तो म्यूजिक के लिए नो डाउट बहुत ज़बरदस्त आपको साउंड आउटपुट मिलने वाला है। देन अगर आते हैं यहाँ पे एसी वेंट की, तो यहाँ जो बीजिंग किया गया अल्ट्रोज़ का, यार वाह लाजवाब है यार। और एसी वेंट काफ़ी अट्रैक्टिव लुक में यहाँ पे दिया गया है, काफ़ी स्पोर्टी रखा गया है। देन वहाँ आते हैं एसी वेंट में, तो यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश यूज़ किया गया है जो कि अट्रैक्टिव लगता है। और इसका लुक देखो यार डैशबोर्ड का, नहीं लगता है कि कुछ आप XT मॉडल में भी सेम टॉप मॉडल का फील ले सकते हैं, वो चीज़ यहाँ पे आपको अवेलेबल है। तो ये चीज़ रहा। देन आते हैं इसके ग्लो बॉक्स में, तो सबसे इम्पॉर्टेंट कि इसमें लाइट मिलता है, लाइट के साथ साथ ये कूल्ड ग्लो बॉक्स है। आप फल को अगर आप ठंडा करना चाहते हैं, कोई भी पानी को ठंडा करना चाहते हो तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाता है। देन नीचे आते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है और ये जो क्रोम फिनिश किया गया है ना वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। देन यहाँ आते हैं तो वही आपका बारह वाट का चार्जर, यूएसबी पोर्ट और यहाँ फ़ोन रखने का अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। देन इधर आते हैं तो वही आपका फाइव गियर विथ एक रिवर्स के साथ मिल जाता है और ये पूरी तरह से लेदर यूज़ किया गया है। देन यहाँ पे इको मोड, सिटी मोड का सारा ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। देन अगर इधर आते हैं तो यहाँ पे आप चाबी रख सकते हैं और इनकेस कभी भी आपको यहाँ पे लगाना है चार्जर तो आप यहाँ पे लगवा सकते हैं। देन यहाँ पे दो छोटा मोटा आपको कप होल्डर मिलता है। पीछे अगर आते हैं तो वही आपका मोबाइल होल्डर, मैगजीन होल्डर यहाँ पे आपको अवेलेबल है। तो ये चीज़ रहा ओवरऑल गाड़ी का नीचे का सारा चीज़। तो एक बार चलते हैं ऊपर में, तो यहाँ में भी आपको XT में वैनिटी मिरर मिल जाएगा, इधर आपका सनग्लास होल्डर, इधर एलईडी वाला लाइट और यहाँ पे आपको माइक मिल जाएगा। अगर कभी भी ब्लूटूथ कनेक्ट करके बात करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं।
देन इधर आते हैं तो यहाँ पे आपको कार्ड होल्डर आपको मिल जाता है और I R B M में आते हैं तो ये डे नाइट वाला होगा, मैनुअली आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको रेन सेंसर वाइपर आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये रहा ओवरऑल सारा गाड़ी का फ्रंट फीचर्स। तो थोड़ा चलते हैं इसके रूफ में, तो आप यहाँ रूफ में भी देख पा रहे होंगे तो पूरी तरह से आपको ब्लैक का ही यूज़ किया गया जो कि काफ़ी अच्छा है। देन अगर आते हैं इसके सीट में तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ डार्क का यूज़ किया गया है, एक काफ़ी अच्छा ब्रांडिंग यहाँ पे किया गया है। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ सीट बेल्ट एडजस्टेबल है, अपने हाइट के अनुसार सीट बेल्ट को ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। तो ये रहा ओवरऑल गाड़ी का सारा फीचर्स Interior में। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के इंजन में और बात करेंगे इंजन के साथ साथ गाड़ी के Price. तो दोस्तों चलते हैं गाड़ी के इंजन प्रोफाइल में और बात करेंगे इसके इंजन की। तो यहाँ जो आपको इंजन मिलने वाला है वो आपका 1200 सीसी का पेट्रोल इंजन है। एक्चुअली ये डार्क तो अभी पेट्रोल में है, इसका आपका डीजल वर्जन भी आता है। तो फिलहाल अभी हम बात करेंगे पेट्रोल का। तो यहाँ 1200 सीसी का थ्री सिलेंडर आपको इंजन मिलता है जो कि मैक्सिमम जो पावर जनरेट करता है 86 पीएस का, और जो अगर टॉर्क जाते हैं तो 113 न्यूटन मीटर टॉर्क आता है। अगर आप पेट्रोल इंजन में ही आप चाहते हैं कि टर्बो चार्ज वाला आप इंजन लें, ये तो 1.2 लीटर का रेवोट्रॉन इंजन है, लेकिन अगर आप टर्बो चाहते हैं तो आप टर्बो भी इसमें आप बाई कर सकते हैं। तो यही चीज़ रहा। देन बात की जाएगी इंजन की सेफ्टी एवं सिक्योरिटी की, तो यहाँ A B S, E B D, C S C और सबसे इम्पॉर्टेंट बात की टाटा अल्ट्रोज़ आपकी five star rating NCAP global से मिला हुआ है, तो आपके फैमिली के लिए एक सुरक्षित कार है। फ्रंट में डिस्क, पीछे आपका ड्रम, सारा चीज़ आपको अवेलेबल यहाँ पे मिल जाता है। देन अगर बात की जाएगी इसकी बैटरी की, तो यहाँ पे एमरोन आपको बैटरी मिल जाता है। तो ओवरऑल रहा ये पेट्रोल इंजन। अगर आप डीजल में जाते हैं तो 1.5 लीटर का इंजन आपको मिल जाता है 1500 सीसी का, तो वो सारा चीज़ रहा। तो दोस्तों बात की जाए गाड़ी की Price की, तो एक्स शोरूम आपको आठ लाख दस हज़ार पड़ने वाला है और हज़ारीबाग अगर ऑन रोड जानते हैं तो ये आपका नौ लाख बत्तीस हज़ार आपका पड़ेगा। तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप एक वैल्यू फॉर मनी अल्ट्रोज़ का डार्क एडिशन लेना चाहते हैं तो आप XT को बाई कर सकते हैं। देन अगर आप चाहते हैं कि अल्ट्रोज़ का मुझे सारा फीचर्स मिले, आपका कोई भी कमी ना रहे, तो आप टॉप मॉडल में भी आप जा सकते हैं। उसमें आपका प्रोजेक्टर, अलॉय व्हील्स, पीछे डिफोगर, वाइपर, सारा चीज़ आपको वहाँ पे अवेलेबल आपको मिल जाएगा। तो अगर एक वैल्यू फॉर मनी लेना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस मॉडल को लें। ओवरऑल आपको कहीं से नहीं लगेगा कि ये आपका नीचे का बीच का मॉडल है, तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये रहा ओवरऑल सारा इस वीडियो इस गाड़ी का। देन इसमें आपका ऑटोमेटिक भी आ रहा है। तो अभी अल्ट्रोज़ में सबसे एडवांस ऑटोमेटिक का यूज़ किया गया है डीसीए का, तो ये चीज़ रहा। तो देन वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, न्यू होंगे तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो किन्हीं का प्लानिंग हो गाड़ी लेने का तो मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, साथ में डिस्प्ले में भी दे दूंगा। तो अगर किन्हीं का कोई प्लानिंग हो तो आप हमें कॉल करिए, मैं आपको गाड़ी दे पाऊंगा। तो दोस्तों करते हैं यहीं पे वीडियो को एंड।